Welcome dear student, आज फिर हम आपके लिए Webdevelopment की जो सीरीज हमने चला रखी है उसमें HTML का जो कॉन्सेप्ट चल रहा था उसको आगे बढ़ाते हुए आए हैं। आज हमारे वीडियो के अंदर हम आपको समझाने वाले हैं कि HTML या वेब पेज बनाते समय हम जो, अ, टेबल कैसे तैयार करते हैं रो एंड कॉलम की, या उसमें ऑर्डर्ड और अनऑर्डर्ड लिस्ट कैसे तैयार होती है। आज हमारा कंसेप्ट ये रहने वाला है। ज़्यादा टाइम आपका ना वेस्ट करते हुए हम टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले नोटपैड ऑन करना होगा हमारे को। सबसे पहले हम सर्च में यहाँ जाएंगे और यहाँ हम नोटपैड टाइप करेंगे तो नोटपैड आ गया। इस पर हम क्लिक करेंगे और हमारी नोटपैड ओपन हो जाएगी। यहाँ से मैक्सिमाइज। देखिए, हमें पता है कि Webdevelopment में जो HTML पे काम किया जाता है तो इसके लिए ज़्यादा सॉफ्टवेयर हमें इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। जस्ट नोटपैड में कोडिंग हो जाती है और वेब ब्राउजर पे हम आउटपुट देख लेते हैं। तो ये हमारी नोटपैड ओपन हो चुकी है। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस भी किया था कि सबसे पहले HTML का एक टैग लगता है HTML, फिर उसमें एक हेड का लगता है, फिर उसमें बॉडी। तो HTML स्टार्ट करेंगे, HTML, फिर उसका HTML का टैग को क्लोज कर देंगे HTML स्लैश के साथ। तो ये बातें हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, तो यहाँ टाइम वेस्ट नहीं करेंगे आपका। हम बॉडी लगाएंगे, HTML के बाद बॉडी का टैग होगा और फिर बॉडी को क्लोज कर देंगे। यहाँ क्लोज के लिए स्लैश का यूज किया जाता है। ओके, उससे ऊपर जो है बॉडी से ऊपर हम लगाते होते हैं, कौन सा टैग लगाते हैं टाइटल के लिए, तो हेड, हेड का टैग लगता है, हेड, और हेड को भी क्लोज किया जाता है। ये बेसिक स्ट्रक्चर होता है HTML का। तो ये हेड है और हेड को भी हम यहाँ मूव कर लेंगे, क्योंकि ये इसका एक, अगर हम ऐसे इस प्रकार से फॉर्मेटिंग करते हैं तो समझ में आता है। HTML स्टार्ट बंद, बॉडी स्टार्ट बंद, हेड स्टार्ट और बंद। हेड में हम टाइटल देते होते हैं, ठीक है, जो कि एक जब हम प्रोग्राम को रन करते हैं तो वहाँ टाइटल बार पे उसका नाम आता है पेज का। मैक्सिमम कोडिंग हम बॉडी के अंदर करते हैं। तो ये बातें तो हम वैसे भी लास्ट वीडियो में डिस्कस हो चुकी है। तो हम हमारे नए कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हैं, हम बॉडी की तरफ चलते हैं और अब हम बनाते हैं एक टेबल। सबसे पहले हम टेबल तैयार करेंगे। फिर रो एंड कॉलम की एक टेबल कैसे तैयार की जाती है एक वेब पेज के अंदर, ठीक है। तो बड़ा सिंपल सा और सोबर सा इसका टैग है। टेबल स्टार्ट करेंगे, टेबल को बंद करेंगे। तो टेबल स्टार्ट और एंटर दबा के हम क्या करेंगे, टेबल को क्लोज कर देंगे, टेबल क्लोज। तो ये एक पहला, सबसे पहले HTML का टैग स्टार्ट बंद, हेड का स्टार्ट बंद, बॉडी का स्टार्ट बंद। बॉडी में ही सारा डिस्प्ले करना है तो बॉडी में हमें एक टेबल तैयार करनी है जो डिस्प्ले में आनी चाहिए, तो उसके लिए टेबल स्टार्ट और बंद, क्लियर। तो बंद का यहाँ मतलब रहता है हमेशा क्या, स्लैश, स्लैश से उसको क्लोज किया जाता है। अब जैसे देखिए कोई टेबल बनेगा तो टेबल का एक बॉर्डर होगा, उसकी एक चौड़ाई होगी, ठीक है। तो उसके लिए हमें सबसे पहले उसका बॉर्डर देना होगा। हम टेबल के अंदर एट्रीब्यूट लगाएंगे टेबल बॉर्डर।
और बॉर्डर का साइज एक बार ले लेते हैं जिससे आपको पता चल जाएगा साइज में क्या डिफरेंसेस रहेंगे। टेन का साइज का हम बॉर्डर ले लेते हैं, बाद में इसका चेंज करेंगे जिससे उसका साइज का आपको अनुमान लग जाएगा, जो चेंज कर सकते हैं। तो टेबल स्टार्ट, टेबल बंद, और उस टेबल का एक एट्रीब्यूट यूज किया हमने क्या, बॉर्डर। अब इसके अंदर कोई भी टेबल जब बनती है, रो एंड कॉलम की टेबल, तो उसके अंदर रो होती हैं, क्लियर, और उसके बाद कॉलम होते हैं। तो रो कॉलम का एक स्ट्रक्चर होता है। मान लीजिए हम किसी स्टूडेंट का रिकॉर्ड मेंटेन करना चाहते हैं, मान लीजिए उसका name, father name, roll number, Hindi marks और मैथ मार्क्स, तो ये उसका एक रो बन गई। फिर उसका एक स्टूडेंट का रिकॉर्ड सेकंड रो बन गई, फिर थर्ड रो बन गई। ऐसे कितने भी रिकॉर्ड हम डालेंगे तो वो रो बनती जाएंगी। तो रो में कॉलम क्या है, नेम एक कॉलम रहेगा, फादर नेम एक कॉलम रहेगा। तो इस प्रकार से एक टेबल के अंदर रो एंड कॉलम का जो स्ट्रक्चर रहेगा। तो सबसे पहले इसमें रो वाइज कंसेप्ट तैयार होता है। एक रो बनाएंगे, फिर उसके अंदर कॉलम तैयार होगा, फिर दूसरी रो तैयार होगी, फिर उसके अंदर कॉलम। जैसे देखिए हमने टेबल तैयार किया, एक रो बनाते हैं। सबसे पहले एक ऊपर वाली टेबल की रो बनाएंगे, तो T R table row, T R किसको डिनोट करता है, टेबल रो को डिनोट करता है। टेबल रो को क्लोज भी कर देंगे, तो ये एक रो तैयार हो चुकी है। एक रो ऊपर वाली, जब मान लीजिए हमने टेबल किसकी बनानी थी, एक स्टूडेंट की, तो हमने तैयार किया टी आर और टी आर को बंद, टेबल मेन रहेगा, उसके अंदर टी आर स्टार्ट, टी आर बंद। अब एक रो के अंदर कौन कौन से कॉलम होने चाहिए, तो वो टी डी से बनेगा, T D table data, table data से होगा टी डी और टी डी क्लोज। एक रो, एक रो में पहला टी डी, फिर दूसरा टी डी बनाएंगे, उसी के नीचे दूसरा टी डी कर देंगे हम, टी डी, यस। तो इसका मतलब अभी तक क्या है इस स्ट्रक्चर का, इसका मतलब ये है हमारे पास टेबल है, एक रो बनी है, एक रो में दो कॉलम बनाए हमने, एक कॉलम और बना लेते हैं, थोड़ी टेबल का लुक अच्छा आएगा, टीडी और टीडी क्लोज, that that's all. तो इससे हमारी एक रो तैयार हो जाएगी। अब उस रो में जैसे एक टेबल, टेबल की पहली रो, पहली रो में क्या-क्या फील्ड होंगे, तो तीन फील्ड लिए हमने, T D one, T D two, T D three, ठीक है। तो इसमें लेंगे मान लीजिए name, N A M E name हमारा मेन रहने वाला है, फिर रोल नंबर लेंगे हम, रोल नंबर, उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद सिटी ले लेंगे, कौन सी सिटी है, ठीक है। ये इतना ही रिकॉर्ड मान लीजिए हमें तैयार करना है, एक रो तैयार करनी है। तो हमारा HTML स्टार्ट बंद, हेड स्टार्ट और बंद, इसमें हमने टाइटल नहीं लिया, लेना चाहें तो ले सकते हैं, पर मेन रहेगा बॉडी। बॉडी के अंदर टेबल स्टार्ट बंद, इसमें एक टेबल में एक रो टी आर टी आर बंद, और एक रो के अंदर हमने कॉलम कितने तैयार किए हैं, तीन, T D T D T D, table data, table data और टेबल डाटा। क्लियर, ये स्ट्रक्चर रहेगा। अब इसको हम एक बार रन करते हैं, फिर इसकी एडवांसमेंट की तरफ चलते हैं। तो पहले इसको सेव करना जरूरी है, फाइल में गए सेव, और सेव करते समय ध्यान रखना है पहले इसको डेस्कटॉप पे सेव करें आप, और HTML extension जरूर देंगे। हेलो फाइल का नाम दे देते हैं हेलो डॉट HTML। तो HTML का पेज हमारा ये तैयार हो गया और इसको हम सेव कर लेंगे।
सेव। अब हमारे पास ये डॉक्यूमेंट वेब पेज हमारा सेव हो चुका है। अब इसको रन करने के लिए पहले इसको हम मिनिमाइज करेंगे, यहाँ से मिनिमाइज करेंगे और हमारे डेस्कटॉप पे हम आ गए। यहाँ पर हमारे को वो मिलेगा हेलो, यहाँ पर लास्ट में इसको डबल क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो आउटपुट है वो रेडी होके सामने आ गई है। कैसे, एक ये बॉर्डर है जो हमने लिया था, इसमें एक रो बनाई, ये एक रो थी, इसमें तीन टीडी थे, तीन कॉलम बना दिया, नेम, रोल नंबर और सिटी। अब इसमें हमने बॉर्डर लिया था कितने का, हम वापस कोडिंग में जाके देख सकते हैं। नोटपैड को दोबारा यहाँ मिनिमाइज किया होगा, उसको हम मैक्सिमाइज कर लेंगे यहाँ पर नोटपैड को, तो हमारे पास ये जो है आ गया। इसमें हमने बॉर्डर लिया था टेन का, इसका फाइव कर देते हैं, वहाँ देखते हैं क्या चेंज होता है। फाइव, थोड़ा बॉर्डर का साइज कम हो जाए, इसको सेव जरूर करेंगे, फाइल में जाके सेव, सेव एज नहीं, जस्ट सेव करेंगे। जो चेंजेस हैं वो सेव होगी। अब हम दोबारा ब्राउजर पे जाएंगे और उसकी आउटपुट को देखें क्या चेंज हुआ। दोबारा चेंज को देखने के लिए हम यहाँ रिफ्रेश पे क्लिक करेंगे, रिफ्रेश, तो ये साइज जो है छोटा हो गया। तो एक टेबल बनी और टेबल में एक ही रो बनाई है हमने। अब एक और रो बनाना चाहते हैं हम, तो कैसे करेंगे, वहीं जाके एक रो और बनाएंगे और उसमें डाटा फीड आउट करेंगे। कैसे, तो हम नोटपैड में फिर चलते हैं। यस, तो ये हम जो है इस एरिया को थोड़ा ऊपर की तरफ ले लेते हैं और नीचे की स्पेस जनरेट करते हैं, ताकि अब एक रो बन गई, एक रो और बनानी है। एंटर, यस, टी आर और टी आर को हम क्या करेंगे, क्लोज। अब इसका थोड़ा सा हम ऐसे करते हैं, साइज छोटा कर लेते हैं नोटपैड में इनका, ताकि ये सारी चीज़ें एक साथ दिखाई देती रहे। फॉन्ट चेंज कर लेंगे साइज, और इसका साइज थोड़ा हम 26 कर लेंगे, ऐसा भी ना हो कि डिस्प्ले में दिखे ना। ओके, तो अब देखिए, अब हमारा जो स्ट्रक्चर है, एक नीचे हम कर्सर दबाएंगे और नीचे की तरफ ये ऊपर की तरफ कर लेंगे। यस, तो हमारा जो है स्ट्रक्चर दिखता रहेगा। यस, गुड। अब हमारे पास एक रो है, अब ये दूसरी रो है, इस रो में भी हमें तीन कॉलम बनाने हैं, तो हम फिर अगेन लिखेंगे टीडी और टीडी को क्लोज करेंगे, अगेन एक टीडी और तैयार करेंगे, टीडी टेबल डाटा और table data close, again one more, yes that. तो हमारे पास सेकंड रो भी तैयार हो गई टेबल के अंदर। This is your table first row and second row, first row start बंद, सेकंड रो स्टार्ट और बंद। फर्स्ट रो में तीन कॉलम थे, सेकंड रो में भी हमने तीन कॉलम बनाए। अब उसमें डाटा फीड करते हैं, नेम, नेम जैसे कर देते हैं यहाँ पर, मान लीजिए हम नेम कर देते हैं डॉक्टर कुलदीप, ओके, और नेक्स्ट है रोल नंबर, रोल नंबर कर देते हैं हम सेवन एट सिक्स, और सिटी हम कर देते हैं हरियाणा, फतेहाबाद, हरियाणा फतेहाबाद, ब्रैकेट में फतेहाबाद।
ओके, तो ये हमारा जो है डाटा हमारा तैयार हुआ है। पहले टेबल बनी, टेबल में क्या हुआ, एक रो, फिर दूसरी रो, और उसमें हमने डाटा को फीड आउट किया। क्लियर। अब ये चेंजेस जो किया है, एक टेबल में दो रो हमने बनाई है, इसको हम चेकआउट करते हैं। पहले इसको सेव करेंगे, फाइल में जाएंगे, इसमें सेव, और उसके बाद हम वो ब्राउज़र जहाँ पर रन किया था और हम रिफ्रेश कर देंगे यहाँ से। तो देखिए नेम, रोल, रोल नंबर और सिटी, और उसके बाद एक डाटा हमने इसमें फीड आउट किया। क्लियर। तो इस प्रकार से हम टेबल में अब अब अलग और डाटा डालना है हमें तो कोई बात नहीं, एक रो और बना देंगे उसके अंदर। जैसे एक और बना देते हैं, फिर आप एक्सरसाइज करके देखें कितनी भी रो आप अपनी टेबल में एडअप कर सकते हैं और कॉलम भी कितने भी एडअप कर सकते हैं। मैं एक रो और एक कॉलम और ऐड करके आपको दिखा देता हूँ। यस, कोडिंग में चलते हैं। अब हम क्या करेंगे कि एक रो, दो रो ऐड हो गई, एक रो और ऐड कर देते हैं। यस, टी आर, पर ये सारा टेबल के अंदर चल रहा है, ये हमें ध्यान रखना है क्योंकि रो जो बन रही है वो टेबल के अंदर ही तैयार हो रही है। ठीक है, इसमें टीडी बनाएंगे हम, तीन कॉलम बना रहे हैं हम, टीडी, टीडी वन और टीडी वन। यस, तो अब ये हमारी थर्ड रो भी तैयार हो चुकी है। इसमें हम डाटा फिर फीड कर देते हैं। यस, यहाँ पर हम डाल देते हैं नमन और हम रोल नंबर डाल देते हैं वन, और उसके बाद हम फतेहाबाद सिटी डाल देते हैं, हरियाणा। ओके, अब हमने क्या किया कि एक रो और तैयार कर दी। पहले इसको डिस्प्ले में देख लेते हैं, फाइल में जाएंगे, सेव करेंगे और उसके बाद हम चलेंगे रिफ्रेश करेंगे। यस, तो हमारा एक टेबल स्ट्रक्चर तैयार है। अब हमें याद आया कि हमारी टेबल में हमें एक कॉलम और ऐड करना है। क्लियर, तो कर सकते हैं। कैसे करेंगे, हर जो टीआर है, टेबल रो है, उसमें एक टीडी और एडअप कर लेंगे। एक टीडी और एडअप करने के लिए हम जाएंगे कोडिंग में और यहाँ पर सबसे पहली जो रो है हमारी, पहले हाँ यहाँ पर जो पहली रो थी इसमें एक टीडी और एडअप कर देंगे, टीडी टीडी क्लोज, और इसमें हम डाल देंगे, मान लीजिए हम डाल देते हैं एड्रेस। ओके, एड्रेस डाल दिया। उसके बाद यहाँ पर भी हम एड्रेस का कॉलम ले लेते हैं और यहाँ पर टीडी में एड्रेस डाल देते हैं town, T O W N, ठीक है। और उसके बाद ये हमारा मान लीजिए एड्रेस है। उसके बाद हम जो सेकंड हमने डाटा डाला था उसका भी हम एडअप कर देंगे, इनका भी हम एड्रेस डाल देते हैं, जो भी हमें डालना है टाउन डाल देते हैं, ओके, अब इसको सेव करेंगे और जिससे क्या होगा कि हमारे जो टेबल है उसमें कुछ डाटा और हमने एडअप कर दिया है। और रिफ्रेश करेंगे, अब देखिए एक कॉलम और ऐड हो गया हमारा, ठीक है। और एक बात और, आप इन दोनों के बीच में भी नया ऐड कर सकते हैं, क्योंकि जहाँ टीडी लिखा है उनके बीच में ऐड करेंगे तो वहाँ ऐड अप हो जाएगा। तो मीन डिलीट भी कर सकते हैं, ऐड भी कर सकते हैं, आगे ऐड कर सकते हैं, आप पीछे भी ऐड अप कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। तो ये आपका टेबल स्ट्रक्चर था अभी एक वेब पेज के लिए टेबल कैसे तैयार करते हैं। बट अब इसकी थोड़ी ग्राफिक्स भी करते हैं इस टेबल में थोड़ा सा, और इसकी मान लीजिए जैसे ये हेडिंग है, ठीक है, तो ये अलग से थोड़ा बोल्ड दिखे या थोड़ा अलग दिखे, इसकी कलरिंग भी चेंज करना चाहें हम पूरी टेबल की कलरिंग भी चेंज कर सकते हैं। जैसे देखें हम चलते हैं कोडिंग की तरफ। यस, अब हम आ, सबसे पहले बॉडी का कलर चेंज कर लेते हैं, पूरी बॉडी का, तो वो तो पूरे पेज का चेंज होगा। बीजी कलर, बीजी कलर हम कोई भी कलर कर लेते हैं, ग्रीन कर लेते हैं। यस, उसके बाद हम यहाँ जो है ना, जो हमारी टेबल तैयार की है, इस टेबल का भी बीजी कलर कर लेते हैं। बीजी कलर ओके इक्वल हम कर लेते हैं कोई भी येलो। ओके, अब पहले ये देखते हैं, हमारा पेज का बैकग्राउंड रहेगा ग्रीन और टेबल का जो बैकग्राउंड रहेगा वो येलो रहेगा। कैसे सेव कर लेते हैं, चेंजेस सेव किया और हम चलेंगे और रन आउट करेंगे रिफ्रेश। ये देखिए हमारी टेबल जो है वो किस कलर की हो गई है, येलो कलर की, और जो हमारा बैकग्राउंड है पेज का वो ग्रीन कलर का। अब इंडिविजुअली भी आप एक पूरी रो का कलर भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। रो रो का कलर चेंज करना तो कैसे करेंगे, वापस हम हमारी कोडिंग की तरफ चलते हैं और रो ये रहा टी आर है ना, तो यहाँ पर हम बीजी कलर कर देंगे, बीजी कलर ओके, इसका वाइट कर लेते हैं, अलग से दिखेगा वाइट। ओके, अब सेव कर लेंगे हम। चेंजेस को सेव करना ज़रूरी है और वहाँ जाके रिफ्रेश करना ज़रूरी है। इसके बाद ये देखिए अलग से दिख रहा है हमारा वाइट कलर। अब एक बात और बता दें आपको, इंडिविजुअली जो सेल्स हैं इनका कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, मान लीजिए हमें इसको हाईलाइट करना है पर्टिकुलर डॉक्टर कुलदीप, तो इसको हाईलाइट करने के लिए मान लीजिए इस पर्टिकुलर का कलर अलग करना है हमें, तो कैसे करेंगे, चलेंगे वहां पर और यहाँ पर भी जहां भी आपने लिखा है इसका आप क्या करेंगे, यहाँ पर टीडी जो है टेबल डाटा, यहाँ बीजी कलर कर देंगे और जो भी कलर करना चाहें आप कर सकते हैं। जैसे उसका कलर हमने किया था, इसका आप कलर कर दीजिए रेड और सेव कर देंगे। चेंजेस सेव करना ज़रूरी है। उसके बाद हम इसको जाके रिफ्रेश करेंगे। This is now it is red colour, clear. तो मीन इस प्रकार से आप बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, टेबल का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, क्लियर। अलग रो का भी चेंज कर सकते हैं, अलग अलग सेल का भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से इसकी चेंजेस हो सकते हैं। एक बात और बता दें इसके अंदर, आप इनके फॉन्ट कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हैं, साइज भी। मान लीजिए आप चाहते हैं कि डाटा है, जैसे डॉक्टर kuldeep नमन ये डाटा डाल रहे हैं, ये इसका साइज थोड़ा ठीक रहे छोटा, और जो हेडिंग है इनका साइज बड़ा रहे, तो आप वो भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, चलते हैं हम वहाँ पर कोडिंग एरिया में, और यहाँ पर देखिए अब ने, आ, हम जो है नेम, रोल नंबर, सिटी और एड्रेस, इसका फॉन्ट चेंज करना है तो हम इसका फॉन्ट लगा देंगे। यहाँ पर फॉन्ट इसमें टीडी में नहीं लगाएंगे, इसमें नेम से पहले लगा देंगे। फॉन्ट कलर, फॉन्ट कलर भी चेंज हो सकता है, साइज भी। फॉन्ट का टैग हमने पीछे लास्ट वीडियो में किया था, वो same as it is font का टैग यहाँ बीच में कहीं भी एडजस्ट हो सकता है। ये एक्सरसाइज पे डिपेंड है कितने आप एक्सरसाइज करते हैं, कहाँ कहाँ कौन कौन से टैग आप एडअप कर सकते हैं। तो यहाँ आप लगाएंगे फॉन्ट, फॉन्ट में लिखेंगे कलर, साइज कर लेते हैं, कलर हो जाएगा साथ में, कलर कर, साइज कर लीजिए एक बार, साइज चेंज करते हैं, साइज आप इसका सिक्सटीन साइज कर दीजिए और फॉन्ट यहाँ बंद कर दीजिए पीछे नेम के बाद, यस। तो सिर्फ नेम नेम को हमने फॉन्ट टैग के अंदर लिया है, तो नेम नेम हमारा इस फॉन्ट का हो जाएगा, ओनली नेम पे लिया है। और अलग अलग कॉलम पे लेंगे तो अलग अलग हो जाएगा, मतलब इंडिविजुअली भी आप फॉन्ट कलर साइज सब चेंज कर सकते हैं। कलर भी चेंज करना चाहे तो साथ में हम कलर भी चेंज कर लेते हैं। यस, सिक्सटीन के बाद यहाँ फॉन्ट साइज ये है, कलर हम जो करना चाहते हैं, मान लीजिए हम जो नेम और वो उसका कलर वहां नहीं लिया तो इसका वाइट ले लेते हैं, वाइट, और इस, इस चेंजेस को हम सेव कर लेते हैं, फाइल देन सेव, ओके। और उसके बाद हम ब्राउजर को ओपन करेंगे और रिफ्रेश करेंगे, दैट्स। अब वो वाइट कलर का बैकग्राउंड हमने कर दिया था, उसकी वजह से वो नेम भी वाइट का हो गया, वो हमें थोड़ा चेंज करना होगा। दोबारा कोडिंग में चलते हैं, ओके। तो यहाँ पर हम यहाँ क्या कर लेते हैं, वाइट की बजाय यहाँ पर कर लेते हैं ब्राउन, ब्राउन कलर कर लेते हैं। कोई भी कलर जो आपको अच्छा लगे कोई कलर आप कर सकते हैं, सेव कर लीजिए। और इसको हम अब रन करेंगे तो now it become a brown colour, ठीक है। और ये साइज भी देखिए चेंज हो गया। तो इस प्रकार इंडिविजुअल पूरी टेबल के अंदर आप कहीं भी कोई चेंजेस करना चाहें तो वो कर सकते हैं। कलर चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट साइज चेंज कर सकते हैं, font style, bold, italic, underline, जो पीछे टैग हमने पढ़े वो सारे जिस नाम के आगे पीछे लगाओगे उसके ऊपर वो पूरी एक्टिविटी परफॉर्म हो जाएगी। क्लियर। इसमें मार्क्यू भी लगा सकते हैं आप, क्योंकि मार्क्यू टैग हमने लगाया था जो मूवमेंट करता है। अब ये नेम ओनली नेम मूव करना चाहिए तो कोई बात नहीं, नेम के सामने जो वहां लिखा है वहां मार्क्यू का टैग लगाएंगे और बंद कर देंगे। लगा के दिखा देते हैं आपको, थोड़ा सा इंटरेक्टिव बनाने के लिए हम ये चीज़ें करते होते हैं। जैसे नेम के नहीं लगाते हम, चलो नेम पे लगा देते हैं, नेम पे मार्क्यू लगा देते हैं। नेम के सामने हम मार्क्यू स्टार्ट करेंगे, marquee M A R Q U W और मार्क्यू क्लोज, और लास्ट में नेम के बाद मार्क्यू को क्लोज भी कर देंगे। एक बात का ध्यान रखना है, जब हम ये इतने सारे टैग लगाते हैं तो इसकी फॉर्मेटिंग प्रॉपर करते रहें ताकि ध्यान रहे कौन सा टैग कहाँ पर इंप्लीमेंट है। तो नॉर्मल सी बात है, नेम के सामने मार्क्यू लगाया, मार्क्यू बंद, फॉन्ट लगाया, फॉन्ट बंद, तो ये टीडी में था ही। इसको सेव करेंगे।
फिर इसको थोड़ा छोटा साइज करके भी समझा देंगे एक बार आपको। रिफ्रेश, अब ये मार्क्यू की वजह से मूवमेंट कर रहा है। क्लियर? तो इस प्रकार से हम टेबल में बहुत सारे ग्राफिक्स को भी एडअप कर सकते हैं, कितने कॉलम ऐड कर सकते हैं, रो भी एडअप कर सकते हैं, रिसाइजिंग भी कर सकते हैं। अब हम कोडिंग को एक बार दोबारा आपको समझाते हैं। अब इसका साइज कंप्लीट आप छोटा कर दीजिए ताकि हम इसको प्रॉपर तरीके से हैंडल कर सकें, समझ सकें, समझा सकें। सबसे पहले टैग HTML का है, HTML का बंद, क्लियर। उसके बाद हेड का स्टार्ट, ये हेड वाला टैग हटा ही दीजिए, साइज थोड़ा सा वो हो जाएगा। यस, नाउ अब ये आपको पूरा कोड शायद दिख रहा होगा, जो प्रॉपर तरीके से आप इसकी फ़ोटो भी ले सकते हैं ताकि आप खुद कोड करें तो आपको इजी रहे। HTML स्टार्ट बंद, बॉडी स्टार्ट बंद, बॉडी के अंदर हमने, अ, बीजी कलर ग्रीन लिया। उसके बाद मेन रहा हमारा टेबल का, टेबल स्टार्ट टेबल बंद। टेबल में एक एट्रीब्यूट यूज किया बॉर्डर, जिसका 5 रहा साइज और बीजी कलर येलो हमने किया। उसके बाद इसमें लगाई हमने रो, क्योंकि एक टेबल है तो उसमें रो बनेगी, रो में कॉलम बनेंगे। तो टी आर पहला, टी आर दूसरा और टी आर तीसरा, तीन रो बनाई हमने। पहली जो रो है उसके तीन कॉलम, चार कॉलम लिए, 1 2 3 4, टी डी स्टार्ट टी डी बंद के साथ। और उसके साथ हमने कुछ ग्राफिक्स जैसे फॉन्ट भी लगाया और ऐसे सबके साथ आप लगा सकते हो। दूसरी रो तैयार की, तीसरी रो तैयार की। तो इस प्रकार से हम एक वेब पेज के अंदर टेबल तैयार कर सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट लुक की टेबल ग्राफिकल यूज कर सकते हैं। Thank you very much dear student. अब, आ, अब आप सीरीज़ में अगर वीडियोस हमारी देखते हैं तो लास्ट तक अगर सीरीज़ पूरी कंप्लीट आप देखोगे तो आप webdevelopment, website front end और बैक एंड प्रॉपर तरीके से तैयार कर पाएंगे। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।